बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं सादिया वहीद और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel mix food secrets. आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़ेदार सी Tilchikki की रेसिपी। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़ेदार बनती है ये और झटपट बन जाती है। तो चलिए आइए बिना वक्त ज़ाया किए इस ज़बरदस्त और मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लिए हैं सौ ग्राम सफ़ेद तिल। हल्की आँच पर हमने इनको ड्राई रोस्ट करना है दो से तीन मिनट तक। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी सिलेक्ट कर दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तिलों को हमने ड्राई रोस्ट करके निकाल लिया है। अब हम यहाँ पे ले लेंगे एक खाने का चम्मच देसी घी। इसको हमने बहुत ही अच्छे से पिघला लेना है। आंच बिल्कुल स्लो कर देंगे। डेढ़ सौ ग्राम हमने गुड़ लिया है। इसको हमने पिघला लेना है बिल्कुल हल्की आंच पे। तिल के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, यहाँ पे मैं चंद एक आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तिल का मिजाज जो है वो गर्म और तर होता है। ये हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। ये मसाने के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। जिन बच्चों को बिस्तर गीला करने की आदत होती है, अगर उन बच्चों को आप ये खिलाना शुरू कर दें तो उनकी ये आदत ख़त्म हो जाएगी। चम्मच आप इसमें लगातार चलाते रहिए। वन फोर्थ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर शामिल कर देंगे इसमें। इसके अलावा दमे के मरीज़ों के लिए और गले की खराश के लिए भी तिल बहुत ज़्यादा मुफीद होते हैं। ड्राई रोस्ट करके हमने जो तिल रखे थे वो अब हम इसमें शामिल कर देंगे। बहुत ही अच्छे से हमने इसकी मिक्सिंग कर लेनी है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये और बहुत ही मज़ेदार सी ये Tilchikki बनती है। आप भी घर में लाजमी ट्राई कीजिए और हमारी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती हैं प्लीज़ कमेंट Section में लाजमी मेंशन किया करें। ये देखिए यहाँ पे हमारे बैटर ने फ्राइंग पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है। इसका मतलब है कि ये अब तैयार हो चुका है। यहाँ पे एक बर्तन में मैंने बटर पेपर पहले से लगा के रख लिया था। इसमें अब हम शामिल कर देंगे हमारा तिल और गुड़ का मिक्सचर जो हमने बनाया है। ये जब गरम गरम हो तभी आपने जल्दी जल्दी से इसको निकाल लेना है। इसको हमने ठंडा नहीं होने दे देना, वरना ये जम जाता है फ़ौरन से। बहुत ही अच्छे से इसको बराबर फैला लेंगे। अब हम इसको स्क्वायर पीसीस में कट कर लेंगे।
स्क्वायर पीसेस में हमने इसको बहुत ही अच्छे से कट कर लिया है और अब हम इसको 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे और सेट होने देंगे। और 30 मिनट गुजर चुके हैं और देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छी सी Tilchikki हमारी बन के तैयार हो गई है। अब हम इसको तोड़ लेंगे और एक प्लेट में रख देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त और हेल्थ बेनिफिट से भरपूर ये रेसिपी है, इसलिए आप इसको लाजमी अपनी डाइट में शामिल कीजिए। सर्दियों में एक दफ़ा आप इसको बनाकर रख लें तो आप इसको एक हफ़्ते तक बल्कि एक मंथ तक भी स्टोर करके रख सकते हैं अगर आप इसको एयर टाइट कंटेनर में रखें तो।
बात है ये आप भी बनाइए, खाइए, मज़े उड़ाइए। ये थी हमारी आज की रेसिपी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। मज़ीद अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए देखते रहिए mix food secrets. अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। फिर मिलते हैं किसी बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।